Hello friends, this is S P Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे BEd फर्स्ट सेमेस्टर या BED फर्स्ट ईयर की, ठीक है। अ, अगर आप BED फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं और अगर आप प्रॉपर तरीके से कानपुर यूनिवर्सिटी के हैं तो आपका जो फर्स्ट पेपर होगा BED फर्स्ट सेमेस्टर का, वह शिक्षा के दार्शनिक परिप्रेक्ष्य, ये आपका पहला सब्जेक्ट है, फिलोसॉफिकल पर्सपेक्टिव ऑफ एजुकेशन, ठीक है। अ, इसकी 4 से 5 क्लासेस पहले हो चुकी हैं और 2 यूनिट हम कंप्लीट कर चुके हैं। आज हम लोग पढ़ेंगे यूनिट नंबर 3, जिसमें हमारा टॉपिक होगा वेदान्त दर्शन और शिक्षा। अगर आप लखनऊ यूनिवर्सिटी से और प्रयागराज यूनिवर्सिटी से हैं तो आपके सब्जेक्ट का नेम होगा शिक्षा के दार्शनिक एवं समाजशास्त्रीय परिप्रेक्ष्य। टॉपिक कंटेंट सेम है, आप क्लासेस को कंटिन्यू अटेंड कर सकते हैं। चलिए आते हैं अपने पॉइंट पे और बात करते हैं जो हमारा वेदान्त दर्शन और शिक्षा जो टॉपिक है इसको समझते हैं। अच्छा, इससे पहले आपको बता दें कि जितना भी हमारा टॉपिक्स हैं, जैसे शिक्षा का अर्थ क्या है, परिभाषा क्या है, प्रकृति क्या है, शिक्षा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, ठीक है, शिक्षा का संकुचित अर्थ क्या होता है, शिक्षा का व्यापक अर्थ क्या होता है, एग्जाम्पल्स के माध्यम से, पिक्चर्स के माध्यम से बहुत अच्छी तरीके से हमने आपको समझाया हुआ है। उन, उन क्लासेस को अगर आपने नहीं देखा तो सीरियल से, सीक्वेंस से देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट पूरी बनी हुई है। ओके, शिक्षा की त्रिमुखी प्रक्रिया क्या है, बहुमुखी प्रक्रिया क्या है, औपचारिक शिक्षा क्या है, अनौपचारिक शिक्षा क्या है, बहुत आसान भाषा में हमने समझाया हुआ है, ठीक है। तो आइए आते हैं अपने टॉपिक पे, और हमारा टॉपिक है वेदान्त दर्शन और शिक्षा को भी बहुत आसान तरीके से हम लोग समझ लेंगे। और ये जो आप सामने कंटेंट हमारा देख पा रहे हैं, ये जो पीडीएफ आप देख पा रहे हैं, ये हमारा पेड कंटेंट होता है। पेड, पेड कंटेंट का मतलब होता है कि आपको कुछ फीस पे करनी होती है एंड जो कंटेंट है, ये नोट्स है, ये आपको पीडीएफ फॉर्म में Whatsapp पे प्रोवाइड करा दिए जाते हैं। उसके लिए आप हमें 9628182649 इस नंबर पे Whatsapp मैसेज करके नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। आइए आते हैं अपने टॉपिक पे। चैप्टर 6 है, यूनिट नंबर यहाँ से 3 शुरू हो रही है, वेदान्त दर्शन और शिक्षा। वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषदों के गहन और विस्तृत दार्शनिक चिंतन का अंतिम सार ही वेदान्त दर्शन है। यानी कि सबसे पहले हम वेदांत को समझते हैं, दर्शन और शिक्षा पहले ही समझ चुके हैं। वेदांत क्या है? देखिए, वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और उपनिषदों के गहन यानी कि बहुत डीप और ब्रॉड रूप तरीके से जो दार्शनिक चिंतन का अंतिम सार है वही वेदान्त दर्शन है। वेदान्त दर्शन के प्रवर्तक महर्षि बादरायण व्यास हैं। कौन है? वेदान्त दर्शन के जो प्रवर्तक हैं वो महर्षि बादरायण व्यास हैं। उनके द्वारा रचित ग्रंथ ब्रह्मसूत्र इन समस्त ग्रंथों का सार तत्व है। बादरायण व्यास के द्वारा जो ग्रंथ रचा गया ब्रह्मसूत्र, वह इन समस्त ग्रंथों का सार तत्व है। ब्रह्मसूत्र ही वेदान्त दर्शन का आदि ग्रंथ माना जाता है। किसको?
ब्रह्मसूत्र जो है इसी को वेदांत दर्शन का आदि ग्रंथ माना जाता है। वेदांत दर्शन को उत्तर मीमांसा भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? वेदांत दर्शन को उत्तर मीमांसा भी कहा जाता है। आइए अब हम समझते हैं प्रॉपर तरीके से वेदांत क्या होता है, वेदांत का अर्थ क्या होता है। देखिए, वेदांत का अर्थ हो, वेदांत का शाब्दिक अर्थ होता है वेदों का अंतिम भाग। क्या? वेदांत का शाब्दिक अर्थ होता है वेदों का अंतिम भाग। वेद शब्द ज्ञान का पर्यायवाची है। वेद क्या है? वेद जो शब्द है यह ज्ञान का पर्यायवाची है। अंत क्या है, यानी कि मोक्ष क्या है और इसकी प्राप्ति के साधन क्या है, इसका विवेचन, इसका वर्णन ही वेदांत है। समझिए, अंत क्या है यानी कि मोक्ष क्या है, मोक्ष की प्राप्ति कैसे होती है, इसको कैसे प्राप्त किया जा सकता है, साधन क्या है, इनका जो वर्णन है, इनका जो विवेचन है, वही वेदांत कहलाता है। अब एक लाइन में और समझिए, वेदांत का तात्पर्य उस अंतिम ज्ञान से है जिससे मोक्ष की प्राप्ति होती है। उस अंतिम ज्ञान से जिससे मोक्ष की प्राप्ति होती है वह वेदांत कहलाता है। आई बात समझ में? ठीक है, वेदांत को हमने समझ लिया। आगे बात करेंगे वेदांत दर्शन की तत्व मीमांसा की। मेटाफिजिक्स ऑफ वेदांत दर्शन क्या है, आइए इसको समझते हैं। शंकराचार्य के अनुसार, शंकराचार्य कौन है, शंकराचार्य के बारे में छोटी सी जानकारी ले लीजिए। देखिए, शंकराचार्य जो है इनका जन्म केरल में, केरल में एक एक गांव था कालदी, ठीक है, कालदी नामक गांव में इनका जन्म हुआ था और सात सौ अट्ठासी ईस्वी में इनका जन्म हुआ था। कब? सात सौ अट्ठासी ईस्वी में शंकराचार्य का जो जन्म था वो कालदी नामक गांव में हुआ था। ओके, इन, अब इनके बारे में ध्यान रखने वाली बात यह है कि सात वर्ष की आयु में, केवल सात वर्ष की आयु में इन्हें समस्त वेदों का ज्ञान, इन्हें समस्त वेदों का ज्ञान प्राप्त हो गया था सिर्फ सात वर्षों में। किसको? शंकराचार्य जी को। और आठ वर्ष की आयु में इन्होंने संन्यास धारण कर लिया था, ठीक है। और उसके बाद बारह वर्ष की आयु में इन्होंने ब्रह्मसूत्र, उपनिषद, गीता आदि पर टीकाएं भी लिखनी शुरू कर दी थी। इतना काफी है, बहुत जीवनी नहीं याद करनी है। शंकराचार्य के अनुसार ब्रह्म पूर्ण एवं एकमात्र सत्य है। शंकराचार्य कहते हैं कि जो ब्रह्म है वही पूर्ण है, ठीक है, पूर्ण पूर्ण है और एकमात्र सत्य भी वही है। आत्मा और ब्रह्म एक ही तत्व के दो नाम है, दोनों में किसी भी प्रकार का कोई अंतर नहीं है। कहते हैं कि आत्मा और ब्रह्म, आत्मा और ब्रह्म ये एक ही तत्व के दो नाम हैं, दोनों में किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं है। ये सिर्फ क्या है, तत्व एक ही है। क्या है? तत्व एक ही है, नाम दो हैं इनके, ठीक है, इनकी जड़ यही है, नाम दो हैं इनके, ठीक है, दोनों में कोई अंतर नहीं है।
ब्रह्म परम तत्व है। ब्रह्म जो है यह परम तत्व है, अनादि, अनंत और निराकार है। इसका कोई आकार नहीं है। क्या है? इसका कोई आकार नहीं है, अनादि है, अनंत है, जिसका अनंत, जिसका कोई अंत नहीं है। ब्रह्म इस ब्रह्मांड का कर्ता एवं उपादान दोनों कारण है। ब्रह्म इस ब्रह्मांड का कर्ता एवं उपादान दोनों ही कारण है। ब्रह्म माया शक्ति के द्वारा इस विश्व का निर्माण करता है। यहाँ पे विश्व होना चाहिए था, ठीक है, विषय लिखा आप यहाँ पे विश्व कर लीजिएगा, विश्व पढ़िए। ब्रह्म माया शक्ति के द्वारा, किसके द्वारा? माया शक्ति के द्वारा इस विश्व का, इस संसार का निर्माण करता है। निर्माण करने वाला कौन है? ब्रह्म। किसके माध्यम से करता है? शक्ति के माध्यम से करता है। किसका निर्माण? इस विश्व का निर्माण, ठीक है। अब आप ऐसे समझिए, जिस प्रकार जादूगर, जादू, उसके पास जादू का ज्ञान होता है, जादू की प्रवीणता होती है, तो जिस प्रकार जादूगर जादू की प्रवीणता से अनेक तरह के खेल दिखाता है और हम उसमें पूरा विश्वास कर लेते हैं कि हाँ ठीक है, ऐसे ही कर रहा है, इसके पास वास्तव में कोई जादुई शक्ति है, उसके माध्यम से कर रहा है, जबकि वो उसका परफेक्शन होता है। तो जिस प्रकार से एक जादूगर जादू की प्रवीणता से अनेक तरह के खेल दिखाता है, ठीक उसी प्रकार ब्रह्म भी, कौन? ठीक उसी प्रकार ब्रह्म अपनी माया शक्ति से अनेक प्रकार के वस्तु जगत का निर्माण करता है और माया शक्ति के कारण जो निष्क्रिय ब्रह्म भी है वह भी सक्रिय हो जाता है, वह भी एक्टिव हो जाता है। माया सहित ब्रह्म को ही शंकराचार्य ने ईश्वर कहा है। माया सहित कहा है, माया से अलग नहीं कहा है। उन्होंने कहा है कि माया जो है, माया के साथ ब्रह्म जुड़ा हुआ है, माया और ब्रह्म दोनों साथ जुड़े हैं, ठीक है। तो माया सहित ब्रह्म को ही शंकराचार्य ने ईश्वर कहा है। ब्रह्म की तरह आत्मा भी अपने में पूर्ण है। क्या कहा है? अच्छा, यहाँ पे जो आत्मा है, कौन है? आत्मा। आत्मा क्या है? आत्मा अमर है, अजर है, इसका अजीव तत्वों से संयोग माया मात्र है। ब्रह्म की तरह आत्मा भी अपने में पूर्ण है, सर्वव्यापक, सर्वशक्तिमान और सर्वज्ञाता है। आत्मा स्वयं सिद्ध है, इसके लिए प्रमाण की आवश्यकता नहीं है। जो जीव है डियर फ्रेंड, कौन? जीव। जीव जो है यह माया की ही रचना है। जीव को रचा किसने है? माया ने रचा है। माया क्या है? माया जो है यह हमें अविद्या और अज्ञान के कारण जीव अपने को शरीर मान लेता है। किसके कारण? माया के कारण। जो जीव है, ठीक है, माया के कारण जीव माया, माया क्या है? अविद्या, अज्ञान, जिसके कारण जीव अपने को शरीर मान लेता है और इंद्रियों द्वारा किए गए काम को जीव का काम मान लिया जाता है कि ये काम इस जीव ने किया है या ये काम इसने किया है। किसके कारण मान लिया जाता है? माया के कारण। काम कौन करता है? इंद्रियां करती हैं। ठीक है, चलिए, ये सब तो व्यवहारिक सत्ता जो है वो पूर्ण सत्य नहीं है, क्योंकि जगत नाशवान है, असत्य है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं वेदांत दर्शन की ज्ञान मीमांसा की बात कर लेते हैं। देखिए, शंकराचार्य ने दो तरह का ज्ञान बताया है। क्या बताया है? शंकराचार्य ने दो तरह का ज्ञान बताया है। एक तो अपरा लौकिक तथा व्यवहारिक, दूसरा परा यानी कि आध्यात्मिक ज्ञान बताया है। ठीक है, व्यवहारिक सत्ता के अंतर्गत अपरा ज्ञान आता है। व्यवहारिक सत्ता के अंतर्गत अपरा ज्ञान आता है, जिसमें हमारा लौकिक और व्यवहारिक जगत की बात होती है, जो मनुष्य के व्यवहारिक जीवन को सफल बनाने में सहायक होता है। किंतु इस ज्ञान द्वारा मनुष्य अपने जीवन के अंतिम उद्देश्य यानी मुक्ति की प्राप्ति नहीं कर सकता। ये जो ज्ञान है ये भौतिक ज्ञान है। इस भौतिक ज्ञान के माध्यम से व्यक्ति अपने जीवन को सफल तो बना लेगा, जीवन में सक्सेस तो हो जाएगा, लेकिन उसे मोक्ष की प्राप्ति इससे नहीं होगी। सच्चा ज्ञान क्या बताया गया है? सच्चा ज्ञान वह है जो मुक्ति दिलाए। मुक्ति की प्राप्ति आध्यात्मिक ज्ञान के द्वारा ही होती है। किसके द्वारा होती है? आध्यात्मिक ज्ञान के द्वारा ही होती है। देखिए, दोनों प्रकार के ज्ञान की प्राप्ति के लिए श्रवण, मनन और निधिध्यासन की आवश्यकता है, किंतु आध्यात्मिक ज्ञान के लिए इसके साथ ही साधन चतुष्टय की भी आवश्यकता होती है। अब यहाँ पे अब एक बात ये समझिए कि देखिए, परा आपने समझ लिया अपरा, अपरा ज्ञान वो है जो आपका भौतिक ज्ञान है, ठीक है, जिसमें हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। और परा आध्यात्मिक ज्ञान है, जिसमें है आध्यात्मिक ज्ञान जो है यह हमें ईश्वर से कनेक्ट करने का काम करता है। क्या करता है? यह हमें ईश्वर से जोड़ने का काम करता है, यह हमें मुक्ति दिलाता है, यह हमें आ, जो है कि भक्ति मार्ग पर लेकर के जाता है। अब हम बात करेंगे वेदांत दर्शन की आचार मीमांसा पर। वेदांत दर्शन की आचार मीमांसा को समझिए। देखिए, मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य मोक्ष की प्राप्ति करना है, जिसके लिए आध्यात्मिक ज्ञान मार्ग पर चलना आवश्यक है। यदि व्यक्ति वास्तव में मोक्ष चाहता है, जीवन का अंत चाहता है, मुक्ति चाहता है, उसके लिए आध्यात्मिक ज्ञान मार्ग पर उसे चलना होगा। ज्ञान प्राप्ति के लिए शंकराचार्य ने श्रवण, मनन, निधिध्यासन और साधन चतुष्टय पर बल दिया है। और शंकराचार्य ने कहा है कि मनुष्य अपना व्यवहारिक जीवन सफलतापूर्वक तभी व्यतीत कर सकता है जब वह अपने दायित्वों का पालन निष्ठा एवं ईमानदारी के साथ करेगा। देखिए, हम अपना, अपनी अपनी जो प्रैक्टिकल लाइफ है, जो भौतिक जीवन जो हम लोग रोज जी रहे हैं, वो भी हम अच्छे से तभी जी पाएंगे जो हमारे अंदर अपने कर्तव्यों का निर्वहन करने की क्षमता होगी एंड हम अपने कर्तव्यों का पालन कर पाएंगे, ईमानदारी से रह सकेंगे, लोगों के साथ प्रेम, भ्रातृत्व, भाईचारे की भावना होगी, है ना, सहयोग होगा। ये इन सब चीज़ों के माध्यम से अपने आप को हम अपने जीवन को सफल बना सकते हैं। वह जितना ईमानदारी के साथ जीवन यापन करेगा उतना ही सफल भी होगा, ऐसा वेदांत दर्शन की आचार्य मीमांसा के अंतर्गत बताया गया है। ठीक है, अब हम बात करते हैं आगे वेदांत दर्शन के कुछ सिद्धांत हैं। क्या है प्रिंसिपल्स ऑफ वेदांत दर्शन? देखिए, वेदांत दर्शन के सिद्धांत नंबर एक तो ब्रह्म की अवधारणा की बात की गई है, कॉन्सेप्शन ऑफ ब्रह्मा की बात की गई है। शंकराचार्य डियर फ्रेंड, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया था कि ध्यान रहे, अगर मान लीजिए आप हमारा पेड कंटेंट लेते हैं, ठीक है, या जितने भी स्टूडेंट्स ले चुके हैं उनको हम बताना चाहेंगे कि पेड कंटेंट लेने के बाद आपको बाहर से यानी मार्केट से किसी भी प्रकार की कोई कॉपी, किताब, क्वेश्चन बैंक, मॉडल पेपर कुछ भी खरीदने की आवश्यकता नहीं रह जाती है। आपको हम full topic wise content provide कराते हैं एंड आपको क्वेश्चन आंसर क्वेश्चन आंसर्स मिल जाते हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस, लॉन्ग क्वेश्चंस, हर तरीके के कंटेंट आपको मिल जाता है। अगर आप B.Ed कर रहे हैं और आप लखनऊ, कानपुर, प्रयागराज यूनिवर्सिटी से हैं तो आप फटाफट जो नंबर आपको दिया है वहाँ मैसेज कीजिए और आपको नोट्स मिल जाएंगे। देखिए, वेदांत दर्शन के सिद्धांत की बात करते हैं। जैसे पहली बात हो गई हमारी ब्रह्म की अवधारणा। शंकराचार्य ने ब्रह्म को ही एकमात्र सत्य माना है। किसको माना है? ब्रह्म। शंकराचार्य ने ब्रह्म को ही, है ना, जैसा कि पहले बताया गया है शुरुआत में, इन्होंने ब्रह्म को ही एकमात्र सत्य माना है कि बस वही सत्य है, बाकी सभी वस्तुएं, ईश्वर, जीव, जगत, इनको इन्होंने सब प्रपंच माना है कि ये सब प्रपंच हैं, फालतू की चीजें हैं। शंकराचार्य ने कहा है ब्रह्म सत्य, जगत मिथ्या है। हमारा जो ब्रह्म है वही सत्य है, ठीक है, ये पूरा जगत, यह पूरा संसार झूठा है, मिथ्या है। और क्या बताया इन्होंने, ठीक है, इन्होंने कहा कि जीवो ब्रह्मैव नापरः, जीवो ब्रह्मैव नापरः यानी ब्रह्म ही एकमात्र सत्य है, जगत मिथ्या है तथा जीव और ब्रह्म भी अभिन्न है। ठीक है, ब्रह्म ही मूल तत्व है। क्या कहते हैं? ब्रह्म ही मूल तत्व है और ब्रह्म से, ब्रह्म के ही द्वारा इस ब्रह्मांड का निर्माण भी होता है। क्या कहते हैं कि ब्रह्म ही मूल तत्व है और ब्रह्म से ब्रह्म के ही द्वारा इस ब्रह्मांड का निर्माण भी होता है। और इन्होंने एक बात और कही थी कि जिस प्रकार से एक मकड़ी, आपने मकड़ी को देखा होगा, सुना होगा, जिस प्रकार मकड़ी अपने अंदर के, उसके अंदर जो भी आ, क्या कहेंगे उसको, पदार्थ होता है, जो द्रव्य होता है, उसे अपने मेहनत से एक जाल की रचना करती है। ठीक है, जो मकड़ी है उसके अंदर जो भी द्रव्य होता है उससे क्या करती है, वो एक जाल की रचना करती है। ठीक वैसे ही ब्रह्म भी इस संसार का निर्माण करता है। ठीक है, ब्रह्म इस संसार का निर्माण अपनी ही माया शक्ति के द्वारा कर पाता है। ओके, अब जगत की अवधारणा की, कॉन्सेप्शन ऑफ वर्ल्ड की बात करेंगे तो शंकराचार्य के अनुसार ब्रह्म सत्य जगत मिथ्या, जगत परिवर्तनशील है, जगत में संसार में परिवर्तन होते रहना है, परिवर्तन संसार का नियम है, उसका निर्माण भी होता है, नाश भी होता है, इसलिए यह अनित्य है, असत्य है, किंतु व्यवहारिक दृष्टि से जगत सत्य है, क्योंकि इसी जगत में रह करके मनुष्य ज्ञान, कर्म, भक्ति और मोक्ष की प्राप्ति भी करता है, है ना। व्यवहारिक दृष्टि से देखा जाए तो सत्य है, बाकी असत्य तो है ही। और सत्य इसलिए है क्योंकि यहीं पर मनुष्य ज्ञान, कर्म, भक्ति, मोक्ष की प्राप्ति भी कर पाता है। आगे बढ़ेंगे, अगला सिद्धांत है माया की अवधारणा। देखिए, शंकर की बात हो रही है, शंकराचार्य की, तो शंकर के दर्शन में क्या है, जो माया है इसकी अवधारणा इन्होंने अलग-अलग करके दी है। इन्होंने ये भी कहा है, इन्होंने माया के बारे में एक बात और कही है कि जगत में हमें जो भी विभिन्नता या विविधता और अनेकता दिखाई देती है वो सत्य नहीं है, ये सब माया है। इन्होंने यहाँ पे माया मतलब, मतलब असत्य बताया है। उन्होंने कहा है कि संसार में हमें जो कुछ दिखाई देता है, ठीक है, वो सत्य नहीं है, ये सब माया है, यानी कि ये सब चीज़ें असत्य हैं। सत्य तो केवल वह परम तत्व परमात्मा है जो जगत की सभी वस्तुओं में विद्यमान है, जगत की, संसार की हर चीज़ में वो विद्यमान है। ठीक है, ये जो अलग-अलग प्रकार की क्रिएशन देखने को मिलते हैं, जो सृजन जो देखने को मिलते हैं, ये उस परमात्मा की अभिव्यक्ति है। तो पहले तो इन्होंने माया को असत्य माना है। फिर दूसरा पॉइंट ये है कि आदिकाल से ही परम तत्व परमात्मा के साथ एक परम शक्ति विद्यमान है जो माया कहलाती है, इसे अविद्या भी कहते हैं। ठीक है, पहले उन्होंने मा, माया को असत्य कहा है, यहाँ पे उन्होंने माया को अविद्या कहा है। माया यानी कि अविद्या के कारण, अज्ञान के कारण जीव ये भूल जाता है कि ईश्वर उसका सृजन करता है, उसका पिता है, है ना। भगवान ईश्वर को ही ढूंढने में अपना दिमाग लगाते हैं, उसके पीछे साइंस लगाते हैं, ठीक है, अलग-अलग तरह की बातें करते हैं, क्योंकि वो ये भूल जाता है कि उसको क्रिएट करने का जो आ, उसके क्रिएशन किसने किया, सृजनकर्ता उसके कौन है, पिता कौन है, भगवान है अथवा ईश्वर है।
ठीक है, अथवा उसका उससे कोई संबंध है। इसी के फलस्वरूप जीव स्वयं को एक स्वतंत्र सत्ता मान बैठता है, है ना, और अपने शरीर, मन और इंद्रियों से वो सिमट जाता है, क्योंकि वो अपने आप को क्या मान लेता है, अपने आप को ही फ्री मान लेता है, यानी कि उसका मान लेता है कि मेरा किसी से कोई कनेक्शन नहीं है, है ना, या मैं खुद, मतलब अलग-अलग तरह की आदमी के अंदर धारणाएं होती हैं, ठीक है। तो अब इसके बाद जैसे आगे बढ़ते हैं, इसमें ये भी कहा गया है कि जैसे वो अपने शरीर, मन, इंद्रियों से सिमट जाता है और इसीलिए वो सकाम कर्म बताया गया है। क्या बताया गया है? सकाम कर्म करते हुए पुण्य और पाप का भागी बनता रहता है। इससे उसे जन्म और मृत्यु के बंधन में भी रहना पड़ता है। जब जीव को ज्ञान हो जाता है कि उसका परमात्मा से संबंध है, परमात्मा के साथ उसका कोई कनेक्शन है, तब उसका अज्ञान धीरे-धीरे मिटने लगता है, है ना, अज्ञान उसका हटने लगता है, छटने लगता है और वो माया के जाल से भी मुक्त होने लगता है। वह निष्काम कर्म की प्रवृत्ति अपना लेता है और परमात्मा में लीन भी हो जाता है। जीव संबंधी अवधारणा देखिए, अद्वैत दर्शन के अनुसार अद्वैत दर्शन क्या है, अद्वैत का मतलब क्या होता है? देखिए, अद्वैत का मतलब होता है जिसके दो भाग ना किया जा सके। पहले तो आ हटा दीजिए, द्वैत की बात कीजिए। द्वैत का मतलब होता है जोड़ा। द्वैत का मतलब क्या होता है? जोड़ा, यानी कि इंग्लिश में इसको कहेंगे पेयर। जहाँ पे दो चीज़ें होती हैं वहाँ कहा जाता है कि ये पेयर है, जोड़ा है, है ना, जो अलग नहीं किया, जोड़ा है। फिर इसमें छोटा आ लगा दिया, अद्वैत। अद्वैत का मतलब अब इसको अलग नहीं किया जा सकता। पहले दो चीज़ें थी, है ना, ये दोनों अलग-अलग थे, ये एक पेयर हो गया, लेकिन अब ये अद्वैत, अब ये दोनों एक हो गए, अब इनको अलग नहीं किया जा सकता। तो अद्वैत दर्शन के अनुसार जीव जो है यानी कि प्राणी, वो माया की रचना है, इसलिए जीव का कारण अविद्या है, ठीक है। अज्ञान या माया के कारण जीव स्वयं को अपने शरीर का स्वामी मान बैठता है कि अपने शरीर का स्वामी मैं हूँ। ये अज्ञान के कारण हुआ, माया के कारण हुआ, है ना, अविद्या के कारण हुआ। और इंद्रियों द्वारा शरीर जो भी काम करता है उसे यही माना जाता है कि जीव ने किया है, है ना। आगे बढ़ते हैं, जीव और ईश्वर की बात करते हैं, ये इसका अगला सिद्धांत है। जी, जब ब्रह्म सगुण रूप में माया से संबंधित हो जाता है, सगुण रूप में माया से संबंधित हो जाता है तो उसे ईश्वर कहते हैं। क्या कहते हैं? तब उसे ईश्वर नाम दिया जाता है। वह सर्वज्ञाता, सर्वव्यापक और सर्वशक्तिमान है। कौन? ईश्वर, है ना। आध्यात्मिक दृष्टिकोण से जीव और ईश्वर में कोई अंतर नहीं होता। आध्यात्मिक दृष्टिकोण से देखें तो जीव और ईश्वर में कोई अंतर नहीं है, लेकिन सांसारिक दृष्टिकोण से दोनों में बहुत अंतर है, है ना। सांसारिक दृष्टिकोण से दोनों में बहुत अंतर है।
दोनों का संबंध माया से होता है, दोनों माया से जुड़े होते हैं। ईश्वर माया रूपी शक्ति पर नियंत्रण रखता है, जबकि जीव माया से नियंत्रित होता है। समझिए, ईश्वर जो है वो माया रूपी शक्ति पर अपना कंट्रोल बनाए रखा है, जबकि जीव का माया पर कोई कंट्रोल नहीं है। उसको कंट्रोल कौन करता है? उसको माया कंट्रोल करती है, माया से वो कंट्रोल होता है, है ना। ईश्वर आनंदमय है क्योंकि वो माया से नियंत्रित नहीं है, वो माया से फ्री है। जीव सांसारिक सुख दुख का अनुभव करता है। क्यों ऐसा करता है? क्योंकि वो इस माया, क्योंकि माया अपनी शक्ति से उसे नचाती रहती है। ईश्वर किसी सुख या दुख का अनुभव नहीं करता, वो इससे बिल्कुल फ्री है। जीव अज्ञानतावश या अविद्या के कारण स्वयं को आत्मा मानता है। इसी माया, इसी अविद्या के कारण उसे दुख, सुख, दुख की अनुभूति होती है। ईश्वर साक्षी है और जीव भोक्ता माना गया है। ईश्वर को साक्षी माना गया है, जीव को भोक्ता माना गया है। जीव सांसारिक कर्म बंधन में लिप्त है, वो बार बार जन्म लेता है, मरता है। ईश्वर आनंदमय, जीवन मरण से युक्त, निष्काम और एक माना गया है। तो ये कुछ सिद्धांत हैं हमारे वेदांत दर्शन के सिद्धांत हैं। अब हम बात करेंगे वेदांत दर्शन और शिक्षा दोनों किस तरीके, दोनों कैसे एक दूसरे से जुड़े हैं, ठीक है। फिर हम इसका पाठ्यक्रम क्या है, ये यानी कि पूरा चैप्टर खत्म करेंगे। वेदांत दर्शन और शिक्षा, बाकी एक्सप्लेन करना भी जरूरी है, एक्सप्लेन तो करना ही पड़ेगा। वेदांत शास्त्र सभी शास्त्रों का शिरोमणि है। जो वेदांत शास्त्र है ये सभी शास्त्रों का शिरोमणि है, जिसमें समस्त वेदों का अंतिम लक्ष्य वर्णित होता है, वही वेदांत है। चर अचर समस्त जगत का जो मूल कारण ब्रह्म है, उसका पूर्ण विवेचन इसी में समाहित है। वेदांत दर्शन में संपूर्ण शिक्षा का संबंध ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति से ही है। वेदांत दर्शन में संपूर्ण शिक्षा को जो संबंध है वो ब्रह्म ज्ञान की प्राप्ति से ही माना गया है, ठीक है। वेदांत शिक्षा दर्शन के अनुसार शिक्षा के अलग-अलग स्वरूप हैं। जैसे शिक्षा का तात्पर्य क्या है? शिक्षा का तात्पर्य इन्होंने माना है कि अथातो ब्रह्म जिज्ञासा ब्रह्म सूत्र का प्रथम सूत्र माना गया है। अथा अथातो ब्रह्म जिज्ञासा ये ब्रह्म सूत्र का प्रथम सूत्र माना गया है। इस सूत्र के अनुसार ब्रह्म जिज्ञासा को हम शिक्षा मान सकते हैं। किसको? ब्रह्म जिज्ञासा को। ब्रह्म का ज्ञान प्राप्त करने से हमें आत्मा, जगत, पदार्थ, चेतन, जीव सभी का वास्तविक स्वरूप ज्ञात हो जाता है। शंकराचार्य के अनुसार मनुष्य जीवन का अंतिम उद्देश्य मुक्ति है। मनुष्य के जीवन का अंतिम उद्देश्य क्या है? मुक्ति है।
और इस मुक्ति के लिए उन्होंने ज्ञान मार्ग का समर्थन भी किया है। शिक्षा के विषय में उन्होंने उपनिषदीय विचार का समर्थन किया है और सा विद्या सा विद्या या युव विमुक्तये को ही उन्होंने शिक्षा भी माना है। ठीक है, शंकराचार्य की शंकराचार्य के अनुसार मनुष्य जीवन का जैसा कि यहाँ पे बताया गया है उद्देश्य मुक्ति है और इस मुक्ति के उन्होंने ज्ञान मार्ग का समर्थन किया है। उनकी दृष्टि में जब मनुष्य को ये ज्ञान हो जाता है कि ब्रह्म सत्य है और बाकी सब कुछ झूठा है, असत्य है, तभी वो सांसारिक मायामोह से युक्त भी होता है। ठीक है, और भेद दृष्टि से मुक्त भी हो पाता है, सब में स्वयं को और स्वयं में सबको देखता है और इस ज्ञान की प्राप्ति शिक्षा से ही हो सकती है। आगे बढ़ेंगे, शिक्षा के उद्देश्य की बात करेंगे। देखिए, शंकराचार्य ने शिक्षा के जिन दो रूपों को स्वीकार किया है वे एक अपरा विद्या और पराविद्या है। अपरा हमारा भौतिक जीवन से कनेक्शन है और पराविद्या हमें भगवान की ओर, ईश्वर की ओर कनेक्ट करती है। अपरा विद्या का तात्पर्य व्यवहारिक शिक्षा से है, हमारे भौतिक जीवन से है जो हम रोज जीते हैं, और इसका उद्देश्य है शारीरिक विकास और शुद्धि, मानसिक विकास और बौद्धिक विकास होना, नैतिक और चारित्रिक विकास, वर्ण के अनुसार योग्य व्यवसाय की शिक्षा, आपका जैसा वर्ण जैसा है ना, वर्ण के हिसाब से अपना व्यवसाय चुनना, इंद्रिय निग्रह, चित्त की शुद्धि, आध्यात्मिक विकास। ये बात हो गई पराविद्या, किसकी? अपराविद्या की। और जो पराविद्या, पराविद्या का एक ही उद्देश्य है, व्यक्ति को अज्ञान या माया से मुक्त करके सत्य का ज्ञान कराना। इससे वो स्वयं सत्य असत्य और विद्या अविद्या के अंतर को समझ सकेगा जब वो ईश्वर के साथ कनेक्ट हो पाएगा। इससे वो अपने व्यक्तित्व की पूर्णता को भी प्राप्त कर लेगा। ठीक है, अब शिक्षण की कुछ विधियां बताई गई हैं, जैसे टीचिंग मेथड्स में पहला आता है श्रवण विधि। श्रवण विधि क्या है? शिष्य को ऐसे वातावरण में रखना कि वह गुरु की बात को ध्यानपूर्वक निर्वेदन होकर सुन सके। ठीक है, दूसरी उन्होंने शिक्षण विधि, उन्होंने ऐसा बताया कि बालक को इस तरीके से पढ़ाओ कि बालक मनन कर सके। गुरु जी ने जो कुछ बताया है उसको मन ही मन दोहराना, चिंतन करना और मूल्य तत्वों को स्मृति में लाना। जो मूल चीज़ें हैं, जो मुख्य चीज़ें हैं, उनको अपनी स्मृति में लाना, उनको याद रखना, ये मनन विधि हो गई। प्रश्नोत्तर विधि है, इसमें यह बताया गया है, इसमें शिष्य और गुरु के बीच प्रश्नोत्तर द्वारा शिष्य की शंकाओं का निवारण किया जाता है। यानी कि शिक्षार्थी को जो भी संकोच है जिस विषय को आप पढ़ा रहे हैं उससे संबंधित वो प्रश्न पूछता है और टीचर उसको सेटिस्फाई करने का प्रयास करता है, उसके प्रश्न का सटीक उत्तर देता है, बालक उससे सेटिस्फाई होता है, है ना, उसकी समस्या का समाधान होता है।
तर्क विधि, इस विधि में गुरु तर्क देकर के छात्रों के संशय और कौतूहल को दूर कर सकता है। दृष्टांत विधि, दृष्टांत का मतलब होता है, दृष्टांत का अर्थ होता है उदाहरण यानी कि एग्जाम्पल, जो कि सबसे आसान तरीका होता है बच्चों को सेटिस्फाई करने का। किसी भी बड़े से बड़ी कॉम्प्लिकेटेड टॉपिक को भी अगर हम कोई उदाहरण देकर के समझाते हैं तो बच्चा उदाहरण को पकड़ करके चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से समझ जाता है और जो है कम समय में समझ जाता है और ऐसा समझता है कि उसको एक लॉन्ग टर्म के, लॉन्ग टाइम के लिए उसको याद हो जाता है। ठीक है, इस विधि से छात्रों को कठिन विषयों का ज्ञान सरल उदाहरणों के माध्यम से करा दिया जाता है। अब बात करते हैं पाठ्यक्रम की। देखिए, चूंकि शंकराचार्य ने शिक्षा के दो प्रकार बताए हैं, अपरा विद्या और पराविद्या, अतः शिक्षा की पाठचर्या में भी मनुष्य के अपरा यानी कि व्यवहारिक एवं परा आध्यात्मिक दोनों पक्षों से संबंधित ज्ञान और क्रियाओं का समावेश किया है। व्यवहारिक जीवन के लिए उन्होंने पाठचर्या में व्यवहारिक ज्ञान जैसे भाषा, चिकित्सा शास्त्र, गणित एवं वर्णक्रम आदि, व्यवहारिक क्रियाओं जैसे आसन, व्यायाम, भोजन और ब्रह्मचर्य आदि का समावेश किया है। और आध्यात्मिक जीवन के लिए परमार्थिक विषय, साहित्य, धर्म एवं दर्शन आदि एवं पारमार्थिक क्रियाओं यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान, समाधि, इन सब चीज़ों का विकास समावेश इन्होंने किया है। किसमें? पराविद्या में। ठीक है, व्यवहारिक दृष्टि से अगर देखा जाए तो मनुष्य मनुष्य में भेद होना एक कर्मजनित है और जगत नियंता का विधान भी है। ठीक है, और चलिए इसको और डीप में न ले जा करके आगे बढ़ते हैं। शिक्षक की अवधारणा की बात करेंगे कि वेदांत दर्शन के अनुसार शिक्षक को क्या माना गया है, यानी शंकराचार्य ने शिक्षक को क्या माना है। शंकराचार्य ने शिक्षक को बहुत उच्च स्थान प्रदान किया है कि जो शिक्षक है इसका स्थान बहुत ही ऊंचा है। गुरु ही वो माध्यम है जो शिष्य को मोक्ष के मार्ग पर आगे बढ़ाता है। गुरु शिष्य का आध्यात्मिक पिता होता है। गुरु जो है वह शिष्य का आध्यात्मिक पिता माना गया है। गुरु को शिष्य के व्यक्तित्व का सम्मान भी करना चाहिए और शिष्य को कभी हतोत्साहित न करते हुए उसकी व्यक्तिगत कठिनाइयों को दूर करना चाहिए, यानी कि बच्चे को हतोत्साहित नहीं करना चाहिए, है ना। बच्चे को हमेशा इनकरेज करो, उसे प्रोत्साहित करो, है ना, हतोत्साहित नहीं, प्रोत्साहित करो। प्रोत्साहित जो है यह पॉजिटिव वर्ड है, हतोत्साहित नेगेटिव वर्ड है। उसकी जो भी व्यक्तिगत कठिनाइयाँ हैं, जो समस्याएं हैं, उनको दूर करने का प्रयास करना चाहिए। वह छात्र की पात्रता की परख करने वाला हो कि आखिर छात्र के अंदर उसकी योग्यता, क्षमता, रुचि, रुझान किस में है, उसके सुख दुख का साथी बने, ऐसा शिक्षक होना चाहिए, है ना। अब बात करते हैं हम शिक्षार्थी की, यानी कि स्टूडेंट की। देखिए, वेदांत दर्शन के उनका अनुसार शिक्षार्थी क्या है, विद्यार्थी क्या है।
शंकराचार्य के वेदांत दर्शन के अनुसार गुरु के समान शिष्य को भी अनंत ज्ञान और शक्ति का स्रोत माना गया है कि जो शिष्य, ऐसा नहीं कि गुरु ही जो है कि शक्ति का स्रोत है, ज्ञान का स्रोत है, शिष्य भी है। शंकर छात्र को ब्रह्मचारी और अंतर्वासी का नाम देते हैं। किसका नाम? ब्रह्मचारी और अंतर्वासी का नाम देते हैं। कहते हैं कि सच्चा शिष्य वही है जो अपनी इंद्रियों पर नियंत्रण कर ले, जो कंट्रोल कर ले। वेदांत दर्शन अद्वैतवासी होने के कारण शिक्षार्थी को ब्रह्म का अंश मानता है और विशिष्टाद्वैतवादी होने के नाते उसे शरीर और आत्मा से मुक्त प्राणी मानता है, जो भौतिक और आध्यात्मिक तत्वों का मेल है, परंतु उसे आत्मानुभूतिवश जो है कि अहम ब्रह्मास्मि की उसे फील भी कह सकते हैं कि होता है। ठीक है, बाकी इतना आप इसमें चार लाइनें याद रखेंगे, इतना काफ़ी है आपके लिए। ठीक है, तो हमारा आज जो वेदांत दर्शन और शिक्षा ये टॉपिक खत्म होता है। नेक्स्ट क्लास में हम लोग जैन दर्शन और शिक्षा की बात करेंगे। ठीक है, क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा। एंड अगर आपने अभी तक कंटेंट नहीं लिया है तो फटाफट से इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज करके आप नोट्स ले सकते हैं। आपको उसके लिए कुछ फीस पे करनी होती है एंड फुल कंटेंट आपको प्रोवाइड करा दिया जाता है। कम शब्दों में कम समय में आप अच्छा कर पाएंगे। थैंक यू सो मच, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में।